नमस्कार मैं हो ओशिन कामबोज और इंडियन न्यूज में आप सभी का स्वागत है आए जानते हैं आज के राशी फल के बारे में आज इन राशियों पर बरसेगी हनुमान जी की असिम कृपा, सूरी की तरह चमकेगा भाग्य गरन चत्रों की चाल से राशी फल का आकलन किया जाता है मंगलवार का दिन कुछ राशी वालों के लिए शुब तो कुछ राशी वालों के लिए समान्य रहेगा वैदिक जोति शास्त्र में कुल बारा राशियों का वर्णन किया गया है हर राशी का स्वामी ग्रह होता है ग्रहन अच्छत्रों की चाल से राशी फल का आकलन किया जाता है मंगलवार का दिन हनुमान जी को समर्पित होता है इस दिन विदी विधान से हनुमान जी की पूजा अर्षना की जाती है मेश राशी, मन प्रसन रहेगा, माता के स्वास्थे में सुधार होगा, कारोबार में विर्दी होगी पैश्रम अधिक रहेगा, परंतु रहन सहन अव्यवस्थित रहेगा शेक्षिक कार्यों पर ध्यान दे, सहियत रहे, क्रोध के अतिरेक से परिशान हो सकते हैं बाचीत में संतुलन बनाए रखे, किसी मित्र के सहयोग से कारोबार के नए अवसर मिल सकते हैं आय में व्रिद्धी होगी, माता के स्वास्थ में सुधार होगा, दिन चर्या अव्यवस्थित हो सकती है व्रिश राशी, आत्म विश्वास भरपूर रहेगा, परंतु मन चिंतित हो सकता है, पारिवारिक समस्याइं परिशान कर सकती है स्वास्ते का ध्यान रखे, खर्षों में वृद्धी होगी, मन में नकरात्मक्ता का प्रभाव रहेगा, कुछ पुराने मित्रों से भेट हो सकती है, सुस्वादु खानपान में रूची रहेगी, नौकरी के लिए साक्षात करादी कारियों में सफलता मिलेगी, व्यर्थ की चिन्ताओं से स्वास्ते प्रभावित हो सकता है, मिथुन राशी, व्यर्थ के क्रोध एवं वाद विवाद के स्थिती बन सकती है, किसी मित्र के सहयोग से आय व्रिद्धी के साधन बन सकते है, स्वास्ते का ध्यान रखे, मानसिक शान्ती रहेगी, परंतु खर्चों की अ आ सकते हैं, मन प्रसन रहेगा, करकराशी, आत्म संयत रहे, व्यर्थ के क्रोध से बचे, सेक्षिक कार्यों में सफलता मिलेगी, नौकरी में कार्य शेत्र में बदलाव के योग बन रहे है, पैश्रम अधिक रहेगा, मानसिक कठनाईया आ सकती है, धर्म के प्रती शद्धा भाव रहेगा, किसी पुराने मित्र का आगमन हो सकता है, खान पान में रूची बढ़ेगी, वस्त्र उपहार में प्राप्त हो सकते हैं, खर्चों में व्रिद्धी होगी, जीवन साथी के स्वास्थ में सुधार आएगा, सिहराशी, मन प्रसन रहेगा, भवन सुख में व् कार हो सकते हैं, नीराशा एवं असंतोश की भाव से तनाव के स्थिती बन सकती है, कार शेत्र में कठिनाईयों का सामना करना पड़ सकता है, मित्रों का सहयोग मिलेगा, सैक्षिक कार्यों में सफलता मिलेगी, कन्या राशी, आत्म विश्वास भर पूर रहेगा, नौकरी में अफसरों का सहयोग मिलेगा, तरक्की के मार्ग प्रशस्त होंगे, आय में व्रिद्धी होगी, भाग दौर बढ़ेगी, आति उत्साही होने से बचे, कला एवं संगीत के प्रती रुजान बढ़ सकता है, न हाईयों में मन मुटाव के स्थिती बन सकती है, तुला राशी, क्रोध की अधिकता हो सकती है, पिता के स्वास्ते का ध्यान रखे, किसी मित्र के सहयोग से कारुबार में बदला हो सकता है, पैश्रम अधिक रहेगा, आय में व्रिद्धी होगी, आत्म संयत रहे, जीवन स्वाव मिलेगा, भौतिक सुखो में व्रिद्धी होगी, परिवार के साथ यात्रा देशान के प्रति जा सकते हैं, रहन सहन कश्टमय हो सकता है, नौकरी में अफसरों से मत्भेद हो सकते हैं, प्रिष्चिक राशी, आशा निराशा के भाव मन में हो सकते हैं, वाडी में म अधूरता रहेगी, किसी मित्र के सहयोग से कारोबार के अवसर मिल सकते हैं, आय में वृद्धी होगी, सेहत का ध्यान रखे, आशा निराशा के मिश्रित भाव मन में रहेंगे, कारोबार में कठिनाई आ सकती है, भाई बहनों का सहयोग मिलेगा, लाव के अवसर बढ़ेंग संपत्ती में निवेश कर सकते हैं, सेहत का ध्यान रखे, संबंधों में मधूरता आएगी धनू राशी, मन में शान्ती एवं प्रसन्ता रहेगी, संतान सुख में व्रिद्धी होगी, परिवार में सद्भाव का महौल रहेगा, वाहन पर खर्च बढ़ सकते हैं, मित्रों का सहयोग मिलेगा, खर्चों में व्रिद्धी होगी आत्म विश्वास भरपूर रहेगा, स्वभाव में जिद्धी पन रहेगा, जीवन साथी से नोक जोक हो सकती है, खान पान के प्रती सचेत रहे, उदर विकार से पेडित हो सकते हैं, किसी पुराने मित्र से भेट हो सकती है, संतान को कश्ट होगा मकर राशी, कला या संगीत के प्रती रुजान बढ़ सकता है, धर्म कर्म में व्यस्तता रहेगी, परिवार के साथ किसी धार्मिक स्थान पर जा सकते हैं, जीवन साथी के स्वास्ति का ध्यान रखे, मानसिक तनाव रहेगा, भायों से वैचारिक मत्भेद हो सकते हैं, संता मानसिक शांती रहेगी, आत्म विश्वास में कमी आ सकती है, मित्रों का सहयोग मिलेगा, मित्र के सहयोग से धन की प्राप्ती हो सकती है, कुम्भराशी, आत्म विश्वास भरपूर रहेगा, मन प्रसन रहेगा, कारो बार में कठिनाया आ सकती है, परिश्रम अधिक रहेग परिवार का साथ मिलेगा स्वास्तिका ध्यान रखे, खर्च अधिक रहेंगे कार शेत्र में विपरित परिस्थितियों का सामना करना पड़ सकता है अधिक परिश्रम की बावजूद सफलता संदिक्द है परिश्रम की अधिकता रहेगी लाब की स्थिती में सुधार होगा लंबी यात्रा पर जा सकते हैं मीन राशी पठन पाठन में रूची रहेगी शेक्षिक कार्यों के सुखद परिणाम मिलेंगे दामपत्य सुख में वृद्धी होगी संतान के स्वास्ते का ध्यान रखे किसी पुराने मित्र का आगमन हो सकता है ध्यारे शिल्ता में कमी आएगी सेहत का ध्यान रखे मन में शांती एवं प्रसनता के भाव रहेंगे माता का सानिद एवं सहयोग मिलेगा सुख सुविधाओं में वृद्धी होगी किसी संपत्ती से धनार्जन के साधन बन सकते हैं तो ये तो थे आज के राशीफल कल फिर मिलेंगे नमस्कार